Hello everyone, जय भोलेनाथ। कैसे हो आप सब लोग? आज हम जो रीडिंग करने वाले हैं वो देखेंगे आपके पर्सन इस वक्त क्या फील कर रहे हैं, अगले कुछ वक्त में क्या फील कर सकते हैं इस रिश्ते को लेकर। तो टाइमलेस रीडिंग है, कभी भी देख सकते हो, ऑल साइन वालों के लिए है। स्टिल मैं साइन बता दूंगी। ओके, पहला ही कार्ड the lovers आया। जेमिनाई एनर्जी काफ़ी स्ट्रांगली है यहाँ पर, आप या फिर आपके पार्टनर हो सकते हो जेमिनाई। Let's see और क्या कार्ड्स आते हैं। मैं हर कार्ड को क्लैरिफाई करूंगी एक कार्ड निकाल कर, ठीक है। यहाँ पर है हमारा Queen of Pentacles, Capricorn, Taurus, Virgo. Let's see और क्या कार्ड्स आते हैं। Okay, Knight of Pentacles, okay, Hierophant, ठीक है। यहाँ पर है हमारा टॉरस। मेरा स्टाइल है, मैं बता देती हूँ मैं किस तरीके से रीडिंग करती हूँ। मैं सारे कार्ड्स को पहले निकालती हूँ, उसके बाद आपको सिचुएशन एक्सप्लेन करती हूँ। एक दो कार्ड्स निकाल के नहीं बताती हूँ क्योंकि मुझे सिचुएशन आधी अधूरी लगती है, ठीक है ना। तो यहाँ पर है Aries, Leo, Sagittarius, again Aries, Leo, Sagittarius with this Knight of Wands. Leo energy बहुत स्ट्रॉन्ग है यहाँ पर। Gemini, Aquarius, Libra, again Capricorn, Taurus, Virgo, again Capricorn, Taurus, Virgo with Nine of Pentacles and the Star, Aquarius energy है यहाँ पर। Let's see ये पर्सन और क्या फील कर रहे हैं इस वक्त आपके लिए। पहला कार्ड हमारे पास है rest, Holy Spirit. Next we have deprivation and हमारे पास है यहाँ पर बैलेंस, ठीक है। चलो अभी और कुछ कार्ड्स देखते हैं। हैंड रिटन मैसेजेस क्या है इस रिश्ते के लिए। हमारे पास है truth to be told, attachment and next we have final, family, harmony, unity. Okay <clears throat> okay guys, I think अभी जो है आपको कार्ड्स दिख रहे हैं, लाइटिंग भी सही हो गया है। सबसे पहले मैं यहाँ पर जो फील कर पा रही हूँ विद this lover का कार्ड, ये पर्सन एक्चुअली में इस वक्त मुझे लगता है अगले कुछ घंटे में चाहे हो या फिर इस वक्त जब ये आप रीडिंग देख रहे हो, कहीं ना कहीं मुझे लगता है ये जान चुके हैं आप जो है इनकी सोलमेट हो। किसी ना किसी तरीके से सोलमेट की जो डेफिनेशन है इनको पता चल चुका है और ये जान चुके हैं आप इनकी सोलमेट हो या फिर आप उन्हें सोलमेट मानते हो। कुछ इस तरीके की एनर्जी मुझे दिख रही है। लेकिन ये पर्सन कहीं ना कहीं आपको एक क्वीन की तरह मानते हैं, जो ऐसे इंसान है जो जिसकी स्टैंडर्ड ही कुछ अलग है। आपको वो हमेशा ऐसा सोचते हैं आपके बारे में कि खास करके अगर आप कैप्रिकॉन, टॉरस या फिर वर्गो हो तो वो सोच, या फिर जेमिनाई हो तो वो सोचते हैं आपकी स्टैंडर्ड ही बहुत ज़्यादा हाई है, ठीक है ना। कहीं ना कहीं वो खुद को आपके समान नहीं मानते हैं। उनको लगता है कि जो भी उन्होंने आपके साथ किया उसको साइड में रख के आप उनसे बेटर डिज़र्व करते हो, ठीक है। You deserve something better, someone better, और आप उस जैसे इंसान को डिज़र्व नहीं करते जिसने आपके साथ कुछ भी रॉन्ग किया है। But still with this lover का कार्ड मैं जान सकती हूँ यहाँ पर ये पर्सन आपके लिए काफ़ी सॉफ्ट फील करते हैं, उनके दिल में स्टिल आपके लिए एक सॉफ्ट कॉर्नर है। बट यहाँ पर ये बात भी नहीं झुटला जा सकता इनके लाइफ में इस वक्त कोई और है, या तो वो काम है, वो काम थर्ड पार्टी है, या फिर कोई और पर्सन यहाँ पर थर्ड पार्टी है, क्योंकि यहाँ पर टू ऑफ वन है। इस इंसान के पास दो दो ऑप्शंस इस वक्त हैं एंड ये चाहते हैं एक ऑप्शंस इन दोनों में से चूज़ करना, या तो आपको चूज़ करें या तो वो थर्ड पार्टी को चूज़ करे, और इसी कश्मकश में वो पड़े हुए हैं। लेकिन आपको एक बात बता दूं, कोई इंसान आपको क्यों एक ऑप्शन की तरह ट्रीट करे और आप उस इंसान से क्यों प्यार एक्सपेक्ट करते हो, राइट? आपको अगर कोई ऑप्शन की तरह ट्रीट कर रहा है, आप ऑप्शन मत बनो, ठीक है। तो ईजिली आप जस्ट उनको डिनाई करो, बस मेरी सोच यही है। बट स्टिल ये आपके ऊपर है कि आप इस पर्सन का वेट करना चाहते हो या नहीं। मुझे लगता है ये पर्सन डेफिनेटली आपको लेकर कोई भी एक लॉन्ग टर्म प्लान बनाना चाहते हैं, कुछ भी ऐसा सोचना चाहते हैं जिससे एक लॉन्ग टर्म प्लान बने। आपको लेकर वो आए दिन आते जाते नहीं रहना चाहते हैं। इस बात की फीलिंग्स उनको भी है कि आना जाना रिश्ता नहीं होता है, या तो रहो या तो निकल जाओ, क्योंकि ये ऑन ऑफ ऑन ऑफ अपने मर्जी के हिसाब से करते हैं और यही करते करते अभी आपसे बात नहीं कर रहे हैं। तो इनको ऐसा फील हो रहा है अगर मैं आता हूँ, अगर मैं एक्शन लेता हूँ तो लॉन्ग टर्म के लिए ही लूँगा और मैं एक स्ट्रॉन्ग कमिटमेंट देने के बारे में ही सोचूंगा या फिर सोचूंगी। क्यों? और ये सारी चीज़ें करने से पहले मुझे लगता है ये किसी से गाइडेंस लेना चाहते हैं, किसी से डेफिनेटली इस रिश्ते के बारे में एक बार बात ज़रूर करना चाहते हैं कि क्या आप इनके लिए सही लाइफ पार्टनर रहोगे, क्या सच में आप इनसे इतना प्यार करते हो कि स्टिल आप इनका वेट कर रहे हो। कहीं ना कहीं ये उनके मन में थोड़ा सा डाउट्स है, क्या सच में कोई इंसान मुझे इतना प्यार कर सकता है जो इतने टाइम से मेरे लिए वेट कर रहा है या फिर कर रही है। तो इसको लेकर मुझे लगता है डेफिनेटली ये किसी से बात कर रहे हैं और जैसे ही उनका ये डाउट क्लियर होगा डेफिनेटली ये पर्सन आपको एक स्ट्रॉन्ग कमिटमेंट का देने का सोच रहे हैं। और इस बार वो जो आएंगे स्ट्रॉन्ग कमिटमेंट ही देंगे। इस बार उनको वैसा कुछ ऑन ऑफ नहीं चाहिए, उनको खुद को भी अभी पसंद नहीं हो रही है ये चीज़ें। दूसरा, with this nine of wands and strength मुझे लग रहा है कि कहीं ना कहीं ये पर्सन आपकी पेशेंस चेक कर रहे हैं, ठीक है। जैसे कि ये चेक कर रहे हैं आपको कि आप इन्हें कितना प्यार करते हो। मैं एक बात आपको डाउट क्लियर कर देती हूँ, अगर ये पर्सन मैरिड है, इनके लाइफ में उनकी वाइफ है या फिर हस्बैंड है, तो कहीं ना कहीं ये जो सारी चांसेस ये काफ़ी कम हो जाती है। फीलिंग्स सेम रहेगी जो भी मैं बोल रही हूँ, बट अगर आप एक्शन की बात करेंगे, एक्शंस कहीं ना कहीं यहाँ पर कम चांस है एक्शन का आपकी तरफ, क्योंकि ऑलरेडी एक्शन का मतलब वो होता है कमिटमेंट, और कमिटमेंट का चांस कम होता है, ठीक है। बट अगर अनमैरिड है आपके पर्सन और कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि ये पर्सन देख रहे हैं कि क्या सच में कोई इंसान किसी को इतना प्यार कर सकता है कि इतना लॉन्ग टर्म तक इंतज़ार कर सकता है। कहीं ना कहीं ये आपकी पेशेंस चेक कर रहे हैं, आप कितने स्ट्रांग हो वो देख रहे हैं, ठीक है। एंड ये चीज़ को वो जान चुके हैं कि आप स्ट्रांगली इनका इंतज़ार कर रहे हो, तो डेफिनेटली ये उस बात से काफ़ी ज़्यादा खुश है, इम्प्रेस्ड भी है। लेकिन ये इसीलिए आपको बहुत ज़्यादा रिस्पेक्ट भी करते हैं कि आप जो है उनको इतना ज़्यादा प्यार करते हो कि इतने टाइम से वेट भी कर रहे हो। They have a respect for you, they have a soft corner for you. हर वो चीज़ आपके लिए इनके दिल में है जो एक्चुअली में अगर कोई प्यार करे तो होना चाहिए। रिस्पेक्ट बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है और ये चीज़ें हैं। कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि ये पर्सन सोचते हैं या फिर सोचना चाहते हैं कि मुझे लगता है ज़्यादातर ये यही बात सोचते हैं कि आप जो हैं इनकी ज़िंदगी में सिर्फ और सिर्फ एक कमिटमेंट चाहते हो, एक लॉन्ग टर्म लव चाहते हो, you need nothing else. जैसे कि अदर रिलेशनशिप में होता है, वक्त के साथ साथ चाहे पर्सन खर्चा करे, ये करे वो करे, लेकिन इस पर्सन को पता है कि आप जो है इनसे सिर्फ लॉयल्टी एक्सपेक्ट करते हो और कहीं ना कहीं आप जो है इनको काफ़ी ज़्यादा जो वो है, ठीक है ना, जो वो है आप उनको उसी तरीके से ही प्यार करते हो और यही बात, यही आपकी बातें उनको काफ़ी ज़्यादा पसंद है। और एक बात है कि आप जो हो, ये मुझे म्यूचुअल फीलिंग्स आप दोनों की दिख रही है, आप जो हो ये पर्सन आपको उसी तरीके से प्यार करते हैं, लाइक आप जैसी हो जो हो, they don't want to change you, वो आपको चेंज नहीं करना चाहते, ठीक है। बट मुझे लगता है कहीं ना कहीं ये पर्सन शायद काम की वजह से, शायद मदर इशू की वजह से मदर नहीं चाहते, या फिर थर्ड पार्टी की वजह से अपनी जो फीलिंग्स है, अपनी जो थिंकिंग है आपकी तरफ, उस चीज़ को काफ़ी हद तक ये कंट्रोल कर रहे हैं, काफ़ी हद तक ये उस चीज़ को पकड़ के रख रहे हैं, अपनी फीलिंग्स को ईजिली ये एक्सप्रेस नहीं कर रहे हैं। ये जानते हैं कि आप इनका इंतज़ार कर रहे हो, घड़ी घड़ी हर वक्त इंतज़ार कर रहे हो, बट स्टिल ये पर्सन, उनका होप है कि डेफिनेटली एक ना एक दिन हम एक हो जाएंगे, डेफिनेटली एक ना एक दिन मैं एक्शन लूँगा या फिर एक्शन लूँगी, बट स्टिल क्योंकि इनके पीछे काफ़ी सारी चीज़ें हैं, ये पर्सन एक्शन नहीं ले पा रहे हैं, ठीक है ना। बट इनको भी आपकी तरफ होप है कि एक दिन आप दोनों जो है फाइनली जाकर मिल जाओगे। ये देखो एक चीज़ मुझे यहाँ पर क्लियरली दिख रहा है कि ये पर्सन इमोशनल तो डेफिनेटली नहीं है, होपफुल है, लेकिन होपफुल होना और इमोशनल होना में फ़र्क होता है। और ये पर्सन डेफिनेटली इमोशनल नहीं है इस वक्त आपको लेकर, इस रिश्ते को लेकर। वो जो भी सोच रहे हैं सिचुएशन को सामने रखकर, आंखों के सामने सिचुएशन को देखकर सोच रहे हैं, ठीक है। दूसरी बात मुझे लगता है कि कभी-कभी ओवर थिंक ये डेफिनेटली करते हैं, ओवर पोजेसिव हो जाते हैं, क्योंकि डेप्रिवेशन का कार्ड है। इनको डर है आप किसी और के साथ ना चले जाओ या फिर ज़िंदगी में सिचुएशन ऐसी ना बन जाए कि ये चाहकर भी आपके पास ना लौट पाए, ये चाहकर भी आपको उस तरीके से माफ़ी ना मांग सके, प्यार ना कर पाए, चाहकर भी आपको अपना ना पाए, इस तरीके की सिचुएशन ना बने। इस बात को लेकर वो कभी-कभी ज़्यादातर ओवर थिंक ही करते हैं। और कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि इस इंसान को वक्त चाहिए, इस रिश्ते को वक्त चाहिए। ये पर्सन इस वक्त थिंकिंग जैसे हैंग्ड मैन, थिंकिंग मैन की पोजीशन होता है वैसे ही है, काफ़ी ज़्यादा सोच रहे हैं, लेकिन उनको पीछे से चीज़ें इतनी ज़्यादा पकड़ के रखी हुई है कि ये जितना भी चाहे एक्शन लेने के लिए कहीं ना कहीं इनको एक्शन लेने में तकलीफ़ होती है, क्योंकि पीछे से बहुत सारी चीज़ें हैं जो इनको काफ़ी ज़्यादा पकड़ रहा है। लिब्रा एनर्जी मुझे स्ट्रांगली फील हो रहा है। मुझे लगता है ये person definitely equal give and take करके आपने जो इनको लॉयलिटी, प्यार, वक्त दिया है, ये आपको वही सब देकर चीज़ों को बैलेंस आउट करना चाहते हैं। बट क्या हो रहा है कि उन्हें फील होता है कि आप दोनों अलग-अलग नाव पर सवार हो, पास आते हो लेकिन एक नहीं हो पाते हो, क्योंकि यहाँ पर काफ़ी सारे प्रॉब्लम्स हैं, ठीक है ना। जो कुछ भी प्रॉब्लम इन्हें मेनली यही फील हो रहा है कि कुछ प्रॉब्लम की वजह से आप दोनों एक नहीं हो पा रहे हो, चाहे वो जितना चाहे, चाहे आप जितना चाहो, वो आपको बता नहीं पा रहे हैं, क्योंकि यहाँ पर ट्रुथ टू बी टोल्ड है। अगले कुछ घंटों में कुछ सब सच सामने आएगी जो आपको पता चलेगा कि एक्चुअल में वो पर्सन ऐसे नहीं है जैसे आप सोच रहे हो, ठीक है ना। इनका जो भी अटैचमेंट है आपकी तरफ वो आपको दिखाई देगा, चीज़ें काफ़ी आपको समझा देगा। डेफिनेट जो ब्लॉकेजेस है, जैसे कि फैमिली ब्लॉकेजेस है एक होने में, या फिर जो भी प्रॉब्लम्स आ रही है, आपको कुछ सच पता चल सकती है अगले कुछ घंटों में। और डेफिनेटली मुझे लगता है कि ये सच सुनने के बाद जो है आप भी यही सोचोगे कि हाँ भाई, मैंने उनके बारे में जो भी सोचा था वो काफ़ी हद तक गलत था। सो गाइस, ये थी आपकी रीडिंग। I hope आपको ये रीडिंग पसंद आई। मिलते हैं अगली रीडिंग पर। Bye guys.